नमस्कार दूस्तों मैं हूश राइकर आप देखने इस डिजिटल सोल्ड स्टार्ट आज मैं आपको देखने जरो MI basic earphone यह पे आप देख सकते यह बहुत ही popular earphone है Amazon Flipkart दोनों ही प्लाटफोर्म में बहुत ही ज़्यादा ही इसका सेल होते तो आज देखते ही यह headphone actually में है कैसा और इस वीडियो के अंदर मैं करने हो आप में से किसी एक के comment को सबसे उपार टॉप पे पिन तो एक like के सथ comment भी कर देना तो यह box यह आप देख सकते हैं उपड़ यह लिखा गया है MI earphone basics with mic कुछ features यह पे mention किया गया है जैसे balance sound, aluminium chamber, light weight और नीचे यह पे headphone का photo दिया गया है इचे यह आप बहुत सार specifications बगाड़ा दिया गया है तो चले है box को खोलते है तो इसके अंदर headphone हमें इस position में देखने को मिल जाता है और यह पे packet के अंदर चाड़ो silica रवाड air tips दिया गया है आपके air के size के लिए आपे अलग-अलग variant यह पे दिया गया है तो आपको जो अच्छा लगे है यह आप इंस्टॉल करके set करके पहन सकते हैं इसका quality बहुत ही अच्छी तरीका है बहुत ही soft और बहुत ही comfortable है तो headphone यह पे आप देख सकते हैं देखने में बहुत ही अच्छी तरीका लगड़ा है जो premium headphone होते हैं कहीया तक उसके तरह ही लगड़ा है और यह आपको तीनों color variant के अंतर देखने को मिल जाएगा red, black and blue headphone के housing यह पे complete metal build है यह पे कोई MI के branding बगड़ा हमें देखने को नहीं मिलता और इसके से एक बहुत ही बड़ा downside है अचकल की earphone में यह आपे magnet दिया जाता है जैसे realme के earbuds में magnet दिया जाता है यह पे कोई magnet बगड़ा हमें देखने को नहीं मिलता यह बहुत ही अच्छी तरीका trend है आचकल बहुत ही सारे smart headphone के अंदर इस तरीका magnet बगड़ा दिया जारा है बाट यह पे कोई magnet बगड़ा हमें देखने को नहीं मिलता अब ओयर जह आपे headphone के साथ एटच किया गए इसका quality बहुत ही अच्छी तरीका है यह आपे अच्छी तरीका है यह आपे जोइन किया कर सकते हैं यह पे microphone भी इसके साथ दिया गाए microphone hole यह पे देख सकते हैं यह पे L-shape 3.5 mm gold plated jack दिया गाए तो L-shape होने के वज़े से बहुत ही अच्छी बात है कि यह आपे आसानी से खीचने पर disconnect नहीं होगा अब इसकी build quality के बात करूँ तो headphone के housing ही यह आपे complete जैसे मैंने बता हैं metal build है तो यह पे aluminum metal build है बाट metal होने के बाद भी बहुत ज़्यदा heavy नहीं है बहुत ज़्यदा light हो यह थे for example इससे पहले मैंने एक बार review किया था boat का base head 200 जिसका भी यह आपे housing metal का था बहुत ही अच्छी तरीका metal वो आपे use किया था बाट हो बहुत ज़्यदा heavy है और wire quality की बात करो तो बहुत ही ज़्यदा soft and comfortable है और यह tangle free है जो अभी का सभी headphone में या earphone में हमें इस तरीका tangle free और देखने को मिल जाता है कोई problem नहीं होगा बाट long time के लिए यह पे बहुत एच्छी तरीका problem यह पे आप थेस काने वाले तो वरहल इस price के अंदर ठीक ठाक है बट obviously इससे बढ़िया हो सकता था अब sound quality की बाद करूद तो bass बहुत बढ़िया है अब आप कुछ नहीं है कि आम इसको recommend करता हूँ जी मैं इसको recommend करता हूँ बट कुछ चीज़ी आप अच्छा नहीं है जैसी आप ए magnet नहीं दिया गया है sound quality अच्छा नहीं है और पहनने का जो comfortability है वो अच्छा नहीं है तो और आपके budget अगर इस तरीका price range के अंदर है और आपको एक casual सा headphone चाहिए तो आप यह ले सकते है और आपके budget थोड़ा सा ज़्यादा है तो आप दूसरे headphone आप देख सकते है और आपके MI का branding है इसलिए इस headphone को आप मत लिजिए आपके budget और आपके requirement की सबसे आप लिजिए तो इस वीडियो को देखने के आपको बहुत बहु के देजिए एक बड़ा सा like और ऐसे इंडिस्टिंग वीडियो के लिए सबस्क्रेट कर दीजिए मचल इस भी डिजिटल को और मैं आपके भाई शायोक मिलता अपसिनिक्स टोर एक जवरदस्त वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई